हे दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपके अपनी योटूब चैनल देव जी के ट्रेक्स में तो दोस्तों आम लोग यहां पर हमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस लगाएंगे और आज प्रस्नों की संख्या लगबग आपकी सत्तर रखी गई है बहुती बेहतर इंटेस्ट होने वाला है और यहां से आपके हमेशा प्रस्नाप के पूछे जाते हैं तो जितने लोग यहां पर जुड़ चुके हैं सभी लोग वीडियो लाइक कर दें सभी को गोड यूनिंग गोड यूनिंग सभी को गोड यूनिंग देखो टाइम से आया करिए भाई गोड यूनिंग सभी को गोड यूनिंग चली स्टार्ट करते हैं अवाज आ रही है ना किलियर है चली तो स्टार्ट करते हैं यहां पर आपका प्रस दिया गया है कि क्या आप घर भी जाएंगे वाकि में रेखांकित सब्द बताना है यहां पर आप सब्द जो आपको है य कैसा है सग्या है विसेशन है सरोनाम है या किरिया है क्या है यह एंग। और बिल्कुल सही जवाबा रहे हैं Hope not पर тобой कैसे सरोनाम क सरोनाम हो सब्सक्रार करें है कि जातिवाज्यक संग्या सरोनाम बिसेशन किरिया अब्य सब्दों से सब्द बना जाते हैं यहाँ पर दे सकते हैं कि जो संग्या सरुनाम बिसेशन और किरिया एक अब्य है और इनसे जो सब्द बना जाते हैं वो आपके कौन से तो आपका जवाब हो जएगा option A हो जएगा भावाचक संग्या ठीक है इनसे सभी से क्या बना जाते हैं भावाचक संग्या बना जाते हैं option रैट आपका A हो जएगा next person आप से पूछा है कि संग्या का भेद नहीं है संग्या का भेद नहीं है चले जवाब दीजे सभी लोग सभी लोग यहाँ पर टाईम साय करिये good union सभी को good union टाईम साय करिये 8.30 वजे ठीके चले तो यहाँ पर संग्या का भेद नहीं होता है कौन सा यहाँ पर तो देखें बेक्तिवाचक संग्या जातिवाचक संग्या और भावाचक आपने पढ़ा है लेकिन यहाँ पर जवाब होजेगा निजिवाचक निजिवाचक यह आपके कह सकते हैं संग्या का भेज नहीं होता है यह सरोनाम का भेद होता है तो option right आपके यहाँ पर जिसका c आ रहा है बिल्कुर सही जवाब है ठीके अगरे प्रस्न को और बढ़ते हैं प्रस्न आप से कह रहा है कि निमलिखित में से सरोनाम है यहाँ पर सरोनाम की पैचान करना है और सरोनाम आपका कौन सा हो जाएगा बिल्कुर सही है सभी के जवाब बिल्कुर सही है आप सब्द क्या है यह आपका सरोनाम है सरोनाम की बात करते हैं तो सरोनाम की भेद में यहाँ पर देख सकते हैं कि पुरुष वाचक के अंतरगत आपके यहाँ पर उत्तम पुरुष, मद्यम पुरुष और आपका अन्य पुरुष उत्तम पुरुष में मैं, हम, हम लोग मद्यम पुरुष में तो, तुम और आप यह होते हैं अन्य में यह, यह, वा, यह, वो, वो, लोग, यह वागेरा होते हैं निश्चय अगर वाचक कोई आपका यहाँ पर सरोनाम है तो निश्य में होता है यह और यह अनिश्य वाचक में कोई कुछ सम्बंद में जो सो और प्रस्ण वाचक में कौन क्या और निज वाचक में क्या होता है आपका आप सब्द होता है जो निज के लिए आथा सोता के लिए प्रयोग किया आता है अगरे प्रस्णिकोर बढ़ते हैं प्रस्ण आप से कह रहा है कि पुरुष वाचक सुरुनाम के कितने भेद होते हैं अब ही हमने आपको यहां पर बता दिया है तो कितने होते हैं बिल्कुर सही है very good options right आपका हो जबेगा यह नंबर आपके तीन व्य जब्ध होते हैं ठीके तीन व्य दोते हैं आपका अभी हमने बताया कि उत्तम पुरुष मद्यम पुरुष और अन पुरुष ठीके यह ढ़के दिख सकते हैं उत्तम पुरुष कि मैं हम मैंने मेरा हमारा मुझे मुझे को ये उत्तम पुरुष में मध्यम पुरुष में तुम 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 ने तुम को आप ठीके और अन्य पुरुष में वह हुए ये सवातें आपके ये आपके कैस सिकते हैं ठीके अगले प्रस्ण को और बढ़ते हैं क सरो नाम का साब्दिकर्थ क्या होता है चलिए साथियों जवाब दीजिए बिल्कुल सही जवाब है सरो नाम का साब्दिकर्थ होता है सब का नाम क्या होता है सब का नाम मतलब कि जिस सब्द का प्रियोग संग्या की बदले में होता है उसे हम लोग सरो नाम कहते हैं आपके य यह मेरी पतंग है तो यहां पर मेरी सब्द आपको दिया गया है मेरी सब्द जो इंगित कर रहा है वो किस सरुनाम को इंगित कर रहा है बिल्कुत सही है जवाब आ रहे हैं बिल्कुत सही है मेरी मतलब कि यह निश्चे है कि यह मेरी ही पतंग है ठीके तो जवाब यहां पर आपका A हुजएगा निश्चे वाचक सरुणाम हो जएगा यह मेरी पतंग है, मेरी सर्दिंगित कर रहा है निश्चित कोächlich round विट् व्छी क्या है, पूंचा गया है कि फिसलन है, फिसलन बताईए कि फिसलन क्या है, विसेशन है, प्रुणा क्र्या पध है, भाव अचक संग्या है या किरिया भी सेशण है क्या बोलेंगे फिसलन को चलिए वेरी गुड अच्छे बिलकुल तयारी अच्छी है और जवाब यहाँ पर सही हो जाएगा आपका C नमबर भाव अचक संग्या है याद रखे क्या है फिसलन यह भाव अचक संग्या है जिएको किसी भाव, गुण, दसा, आधी का ग्यान जब होता है वैसे सब्दाप की वहाँ पर भाव अचक संग्या कहलाते हैं जिसे क्रोध, मिठास, योवन, कालिमा ठीके? चलिए नेश प्रस्न कोर बढ़ते हैं प्रस्न आप से पूछा गया है कि निम्निकित में से, चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चैन करें जो बताता है कि कौन सा पुरुस वाचक सरुनाम का भीद नहीं है पुरुस वाचक सरुनाम का भीद नहीं है साथियो, गलत मत करिए और यहां पर अभी आपको हमने बताया है कौन सा सभी लोग साथ में जवाब दीजिएगा विल्कुल सही है very good बहुत अच्छे विल्कुल सही है जवाब option right आपका देखिए आपका C हो जाएगा अति उत्तम पुरुस नहीं होता है आति उत्तम पुरुस नहीं होता है वचण किसके लिए प्रियोग किये जाते है चलिए यहां पर जवाब देना है वचण किसके लिए प्रियोग किये जाते है very good बिल्कुल सही जवाब आ रहे है और यहां पर आपका जवाब हो जाएगा option right ए हो जाएगा संग्या के लिए यादर कि वच्चन का प्रियोग संग्या के लिए होता है ठीके और इसके बाद नेश्ट कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं कोश्चन आपसे एगला पूछा गया है कि कोई सज्जन आपको बुला रहा है इस वाकि में किस सरुनाम का प्रियोग उखते हैं कोई कोई सब्द लगा हुआ है कोई पर आपको फोकस करना है और कोई जो सब्द है यह आपका अनिश्चय वाचक है अनिश्चय है पता नहीं कौन बुला रहा है आपको इस करण से यह आपका हो जाएगा अनिश्चे वाचक स्वारनामिक विसेशंड ओप्सन राइट आपका हो जाएगा सी नंबर आपका हो जाएगा समझ में आ गया ना चलिए निश्प्रस्ण क्यों राते हैं प्रस्ण आपसे कह रहा है आपर कि ब्यक्ति वर्ष्ट या इस्थान के नाम को क्या कहते हैं गलत मत करिएगा चलिए जवाब आ रहा है बिल्कुत सही है ब्यक्ति वर्ष्ट या इस्थान के नाम को क्या कहते हैं बहुत अच्छे, बिलकुल अच्छी तयारी है यहां पर, थोड़ा और तयारी करिए सभी लोग, तो यहां पर जबाब हो जग आपका ए नमबर संग्या, ठीके, किसी ब्यक्ति वर्ष्ट या इस्थान के नाम को संग्या कहते हैं, ठीके, चलिए, नेस प्रस्निकोर बढ़ते हैं, चलिए, अगला प्रस्नाप से आ चुका है, कि जो भावाचक संग्या नहीं है, उसका चैन करके रिक्तिस्थान भरिये, निम्न से भावाचक संग्या नहीं है, कौन सी, यहां पर भावाचक की पैचान करना है, और यहां पर, करुणा है, सुन्दर्ता है, अमीरी है, औ इसका सभी होता है, काफी लोग तो तुक्का ये लगा रहे हैं, चलिए इसका जवाब हो जाएगा यहां पर देखो, जो चारों विकल्प है याँ पर देखे करुणा है देखो करुण का करुणा सुन्दर्ता, अमीरी और पढ़ाई ये चारों ही विकल्प इस प्रस्ण के सही है ये चारों ही विकल्प भावचक संग्या है समझे आ गया ना तो इसका जवाब आपको याँ पर A, B, C, D अथास सभी हो जाएंगे ठीके, चारों ही आपके हो जाएंगे और अगले प्रस्ण कोर बढ़ते हैं प्रस्ण आपसे कह रहा है कि निम्रिकित प्रस्ण में देगे विकल्पों में से रेखांकित सब्द के आधार पर सरुनाम के सही भेद को पहचानिए काराब से कोई आपसे मिलने आया है चलिए साथ योग कोई में अंडरलाइन लगा है फोकस आपको करना है किस पर कोई में करना है और कोई क्या होता है कोई क्या होता है कोई सब्द आपका होता है अनिश्चे वाचक very good option आपका फर्स्ट हो जाएगा अनिश्चे वाचक सब्नाम होता है ए नमबर आपका सही हो जाएगा निश्च प्रस्ट को आते हैं प्रस्ट आपसे एगला पूछा गया है आपर कहरा आपसे कि गांधी को राश्पिता कहा है कहा गया है वाकि में संग्या के किस रूप में वर्डित हो रहा है गांधी जी को राश्पिता कहा गया है तो यहाँ पर के सकते हैं बोध किसका करा रह जाती ब्यक्ति वाचक क्या हो जाएगा यहां पर तो जवाब यहां पर आपका हो जाएगा ब्यक्ति वाचक से भावाचक गांधी जी को राष्ट पिता ठीके यह भाव को प्रदिर्शित करेगा जाके तो यहां पर आपका सी हो जाएगा कि गांधी जी को या गांधी को ठीक कि भाव को प्रकष करवा रहा है नेश प्रसंदिक को आते हैं प्रसनाप कर रहा है कि युझा अब बहुत धार्मिक व्यक्ति है वाकि में रहे खंकिद आपका पध है यहां पर मिष्यारु सब्द क्या है संग्याज सरुनाम किर्या क्या हो जाएगा साथियो तो यहाँ पर जवाब जवाब हो जाएगा option right very good जवाब आ रहे हैं बिल्कुत सही जवाब आ रहे हैं बहुत अच्छे और जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा डि नमबर बिसेशन है याद रखेगा कि जो धार्मिक सब्द है यह आपका क्या है बिसेशन है बिसेशन क्या है कि जिस सब्द से संग्या ये स्वरोनाम की बिसेशना अर्थात आकार और स्था रूप गुण आदिका बोध हो उससे हम लोग बिसेशन कहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं धार्मिक सब्द व्यक्त की विशेष्टा बतला रहा है आता है यहां पर क्या हो जाएगा धार्मिक विशेष्ण कहलाएगा चलिए नेश कोश्चन के तरफ बढ़ते हैं कि निम्लिकित प्रस्ण में चार विकल्प है यहां पर आपको बताना है कि विकल्प का चैन करें जो कि दिये गए वाक्य में विशेष्ण सब्दी की विशेष्टा प्रकट करता है इस वर्वत माला में बहुत उंचे-उंचे पहाड है इस वाक्य में विशेष्ण सब्दी की विशेष्टा प्रकट करता है तो जवाब यहां पर 78 का आपका हो जाएगा बहुत, बहुत सब्द क्या है आपका ये बिसेशन है बहुत सब्द क्या है, बिसेशन है इस प्रकाल से आपका जवाब आपका B हो जाएगा अगले प्रस्न को और बढ़ते हैं प्रस्न आप से कह रहा है कि आटे में थोड़ा नमक डाले वाकि में प्युक्त व्याकरण पहचाने आटे में थोड़ा नमक डाले यह क्या आपको बता रहा है यहां पर? यह क्या बता रहा है? यहां पर देखो थोड़ा सब्द दे रहा है और थोड़ा कह सकते हैं कि ये आपका अनिश्चित है और यहाँ पर कह सकते हैं कि आता है अर्थात नापतौल से सम्मंधित है ठीके तौल से अर्थात परिमाडवाचक। तो अनिश्चित परिमाडवाचक आपका हो जाएगा option D सही हो जाएगा चलिए नेश प्रस्नी को राते हैं कि निम्लिखित में से विसेशन है चलिए विसेशन पहचानिए 480C और यहाँ पर लंबाई बुढ़ापा, समझ और सांत तो यहाँ पर आपका जवाब हो जेगा option जिसका जवाब यहाँ पर DRI बिल्कुँ सही होगा, D नमबर जो सांत है, सांत एक विसेशन है संग्या स्वरनाम की विसेशता बतलाने वाले को विसेशन कहते हैं ठीके, यहाँ पर नेश प्रस्नी को राते हैं कहरा आप से कि नमणिखी सबदों में से विसेशन को पहचानी विसेशन को पहचानना है अरे यहाँ पर देखे यह जो आपका है, शांत जो आपका है वो विसेशन है, यह तीनों आपकी वो संग्याए हैं, ठीके समाज में आया, चलो तो यहाँ पर आपका जो बिसेशन पहचानना था तो जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा option A number एतिहासिक एतिहासिक सब्द जो आपका है यह बिसेशन है ठीके और यहाँ पर जो कह सकते हैं जैसे इतिहास आपने नाम सुना होगा इतिहास ठीके इतिहास आपने नाम सुना है इतिहास जो सब्ध है ये एक सब्ध है और इसका विसेशन बनता है इतिहासिक जैसे उपासना है उपासना का अगर हम लोग विसेशन बनाए तो उपासित बनता है इसका अगर बनाए तो उपासित बन जाएगा ये इसका विशेशन कहलाएगा ठीके अगर आश्वासन की बात करें आश्वासन एक सब्द है इसका अगर विशेशन बनाना चाहे है तो आश्वासित बनेगा समझ में आ रहा है चलिए निश्प्रस्णिकोर आते हैं और इतने लोग जुड़े हैं टाइम से पढ़ाई किया करिए चलिए विशेशन के मुख्यता कितने भेद होते हैं विशेशन के मुख्यता कितने भेद होते हैं तो यहाँ पर जवाब सही क्या हो जाएगा तो जवाब हो जाएगा उप्सन राइट आपको यहाँ पर बी नमबर चार भेद होते हैं सारुनामिक, गुडवाचक, संख्यावाचक, परिमाड ठीक है अगरे प्रस्न कोर बढ़ते हैं प्रस्न आप से कह रहा है कि निम्लिकित में से कौन सा विसेशन्ड नहीं है कौन सा विसेशन्ड नहीं है चले, यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा तो पत्रीला, नमकीन, बरफीला और आपका नमक तो पता तो चली गया है कि यहाँ पर आपका जो जवाब है डी नमबर नमक यह आपका विसेशन्ड नहीं है यह विसेश सब्द है, ठीक है यहां बिशेस है जिसका बिशेसन नमकीन बनता है ठीक है इसका बिशेसन क्या है यह सद्ध सुद्ध हो जाएगा कि यह नमकीन है ठीक है और अगले पॉइंट के तरफ बढ़ते हैं पॉइंट आपसे अगला कह रहा है कि समझदार सब्द बिशेसन का कौन सा भेद है समझदा पर और समझदार जो आपका है ये इसकी गुणवत्ता को प्रदर्शित कर रहा है कि वो समझदार है था तो उसके अंदर ये गुण है तो जवाब क्या हो जाएगा ये आपका हो जाएगा गुणवाचक विसेशन हो जाएगा ठीके और यहाँ पर देखो सरुनामिक विसेशन सरुनामिक बिसेशन में होता है कि पुरुस वाचक और निजवाचक सरुनाम के अत्रिक्त अन्य सरुनाम जब किसी संग्या के बदले आते हैं तब उस सरुनामिक होते हैं परिमाड में तो आपको बताए कि वस्तु के नापतौल की बात होता है और संख्या में संख्या वाची होता है जब संख्या संनम की संख्या बतलाते हैं चलिए नेश प्रस्ण आप से पूछा है कि चर्चा सब्द से बना बिसेशन बताएए चलिए साथियो चर्चा सब्द से बिसेशन कौन से बनेगा और जवाब बिलकुल सही आ रहे हैं सभी के जवाब सही आना चाहिए तभी आनन्द आएगा यहां पर क्लास में बिलकुल बराबर हो जाएए इतनी मेनत करिए कि सब के जवाब एक साथ बिलकुल आ जाएए दिन रात मेने करिए और अपना टार्गेट जो रखे हैं वो टार्गेट को पाकर ही रहिए तो चर्चा सब्द से बना भी से सब्द आपका हो जाएगा चर्चित वेरी गुड ओप्सन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा चर्चित हो जाएगा चलिए निश्प्रस्णिकूर बढ़ते हैं करापसे चौथा बेक्ती ज्यादा होसियार है इस वाक्य में चौथा क्या है चौथा बेक्ती यहाँ पर जवाब क्या बनेगा तो चौथा बेक्ती ज्यादा होसियार है यहाँ पर देखे option आपका D हो जाएगा, संख्या जो यह चोथा बेकती है तो चोथा सब्दाब से पूछा कि वाक्य में चोथा, तो चोथा आपका क्या है यह आपका है संख्या वाचक विसेशन, क्या है आपका यह संख्या वाचक विसेशन है, ठीके और संख्या वाचक विसेशन भी आपके होते है तीन, तीसरा, दोनों, एक, दो, चार ऐसे होते हैं, और कई प्रकार भी इसके बन जाते हैं अगले प्रस्णिकोर बढ़ते हैं कि राप से थोड़ा सा दूद गरम कर दो इस वाक में विसेशन का कौन सा भीध है थोड़ा सा दूद गरम कर दो क्या बनेगा जवाब तो यहाँ पर जवाब से क्या हो जएगा देखो, परिमाड तो होगा ही इससे पता चला है कि यहाँ पर दूद है और यह नापतौल से सम्मंदित है यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जएगा परिमाड अर्थात जब थोड़ा है एक निश्चित तो है नहीं है तो आपका यहाँ पर हो जएगा अनिश्चित परिमाड वाचक ठीके, तो आपसन आपका यहाँ पर D हो जाएगा हम यहाँ पर नापतावल मतलब समगते हो कि जैसे दोध है उसको हमनों नापते हैं किसे लीटर से नापते हैं ठीक है और इस प्रकास से चलिए अगले प्रसुनिकोर बढ़ते हैं कि यहाँ कुत्ता मेरा है इस वाद में प्रियुक्ति विसेशन का प्रकार यह आपका सार्वनामिक बिसेशन होता है तो जवाब यहाँ पर आपका सी हो जएगा सार्वनामिक बिसेशन बहुत अच्छा लग रहा है जिब सभी के जवाब अच्छे आ रहे हैं और तभी सिलेक्शन मिलेगा युद्ध के जंग में बिल्कुल से हरेक सब्जेक्ट में बराबर होना चाहिए तभी आपको जौब मिलेगी चलिए तो यहां पर दिया है भारत की सबसे चोड़ी नदी ब्रह्म पुत्र तथा सबसे लंबी नदी गंगा है वात्मी प्रियुक्त सब्द जो सबसे है सबसे है यह आपका है क्या तो सबसे आपका जो हो जाएगा यहां पर वो क्या हो जाएगा तो यह देखो विसेशन नहीं है यह प्राविसेशन है क्या है यह यह प्राविसेशन है यहां पर देखो कहरा है अपसे कि भारत की सबसे चोड़ी नदी ब्रह्म पुत्र तथा सबसे लंबी यहां पर चोड़ी तो विसेशन है लेकिन सबसे विसेशन की परिभास अब विसेशन की विसेशन बता दे वह अप्रा विसेशन होता है। ठीके, अगले प्रस्ण को बढ़ते हैं, कि चंद रूपय बचाने की चक्कर में कई लोगों को सर्मसार होना पड़ा इस वात्मी प्युक्ति विसेशन का भेद पहचानी है। चंद रुपए दिया है यहांपर सातियों, गौर करिएगा चंद रुपए, आपसे ये नहीं कहा गया है कि 5 रुपए या 10 रुपए या 12 रुपए, चंद रुपए मतलब कुछ रुपए होते हैं, और कुछ रुपए यहांपर जो हो जाएंगे वो आपके अनिश्चित चलिए, next प्रस्न की ओर बढ़ते हैं, प्रस्न आप से याँ पर कह रहा है, कि विशेशन की विशेषता बतलाने वाला सब्ध क्या कहलाता है, अभी अमने आपको बताया है, यही परिभासा बताया है, और सबका जवाब आना चाहिए, और यहाँ पर जितने भाई देखो, ले पूरी क्लास खतम होती है, फिर आप आते हैं, फिर आप घुस्सा होते हैं, कि इस तरह लो दो मिनट में तो आप चले गए, तो यहाँ पर विसेशन की विसेशता बताने वाला सब्द कहलाता है, क्या कहता है, विल्कुर सही है, इसे प्राविसेशन कहते हैं, भी नमबर आपक हैं यहां क्या विश्यस्ता बताई जा रही है इलहाबादी अम्रूद मीठे होते हैं यहां पर बताई क्या जा रही किस पर फोकस कराया जा रहा है बानवे में तो जवाब यहां पर आपका हो जाएगा इलहाबादी अम्रूद मीठे होते हैं यहां पर देखो इलहाबादी कर हो जाता ठीक है और अगर आम की बात करता तो फ्लाद बोल देते तो मलीहावात पहुच जाते यूपी में मलीहावात प्रशिध देना ठीक है चलो अगले प्रस्न को रबड़ते हैं प्रस्णाप से आपर कह रहा है कि इनमें कौन सा परिमाण वाचक विसेशन का उधारन नहीं है साथ ही यहाँ पर नहीं सब्द लग गया है जो कि कोश्चन को बदल दे रहा है परिमाण वाचक विसेशन का उधारन नहीं है तिरानवे में तो देखो यहाँ पर देखो परिमा नहीं तोल सकते हैं, जब नहीं तोल सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये विसेशन का उधारण नहीं होगा, कौन से विसेशन, परिमाण वाचक विसेशन का उधारण, ये नमबर आपका हो जाएगा, ये नहीं है, समझ में आ गया, चलिए, नेश प्रस्मकूर बढ़ते है कि परिमार वाचक बी सेशन द्वारा किसका बोध होता है तो जवाब यहां पर आपका हो जाएगा option right यहां पर B number किरिया के नापतवल का होता है ठीक है option आपका B हो जाएगा तो उनको फैदा ही रहेगा कि थोड़ा सच्छा बता देंगी तो उनको भी आ जाएगा पुराने बच्चे तो हीरो हो चुके हैं लेकिन जीरो को हीरो बनाना ये हमारा फर्ज है जब सभी हीरो हो जाएंगे तब हम भी एक हीरो ही कहलाएंगे वो भी आपकी द्वारा आप कहेंगे ने हम इस चैनल के माध्यम से हिंदी तयार किया था और आज जो बने हैं इस चैनल के मदद से बने हुए हैं चलिए तो यहाँ पर ऐस सालों बाद उसका प्रवासी पती लोटा है इस वाकि में कौन सा सब्द बिसेशन है बिसेशन की बाद किया है सातियों बिसेशन तो यहाँ पर देखे उसका सालों बाद उसका प्रवासी पती प्रवासी सब्द आ गया है यहाँ पर प्रवासी तो वाकि में प्रवासी सब्द जो आपका है वो आपका बिसेशन है option आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर C हो जाएगा समझ में आ गया और अगले point की उड़ बढ़ते हैं सभी लोग वीडियो लाइक करिए तो हमको भी आनन्द आया करे जितना वीडियो लाइक करोगे उतना ही आनन्द हमें आएगा चलो एक बढ़ वीडियो लाइक कर दीजे सभी लोग तब तक हम पानी पी लें चलिए यहाँ पर 496 का जवाब क्या हो जाएगा 496 में दिया है से संग्या या सरुनाम सब्दी की विसेस्ता प्रकट होती है तो यहाँ पर आपका जवाब हो जगा आपका जवाब हो जवाब हो जवाब का डी नंबर गुण वाचक विसेस्ता है क्या यह साथ यो गुण वाचक है अगले प्रसन कोर बढ़ते हैं प्रसन आप सिके रहा है कि दादी ने धेर सारे खिलाओने खरीदे इस वाद की में प्रियुक्त विसेस्ता कौन सा है दादी ने धेर सारे यहाँ पर देखो धेर सारे दिया है मतलब कि यहाँ पर जरूरी नहीं है कि बिसेशनों में तुल्ला के आधार पर कितनी अवस्थाइं होती हैं काफी अच्छा प्रस्ण है और यहां से भी काफी प्रस्ण आपके बनते हैं यह टॉपिक इतना अच्छा है यह टॉपिक इतना ज्यादा पूछा जाता है और इससे बहुत प्रस्ण बनते हैं आपके और काफी knowledge भी मिलता है इस topic से तो यहाँ पर जबाब हो जएगा अपसर राइट सभी के जबाब यहाँ पर सही नहीं आए एक दो तीन, क्या है सही जबाब हो जबाब का D number यहाँ पर तीन हो जएगा तीन आपकी अवस्थाएं होती हैं आपने पढ़ा होगा मुला वस्था, उत्तरा वस्था और आपकी उत्मा वस्था ठीके, जैसे कोमल, कोमलतर कोमलतम, समझ में आया तो तीन अवस्थाएं आपकी होती है और अगला प्रस्ण दिया है कि कितने प्रस्ण करने है इस वाक में विसेशन भेद बताईए कितने प्रस्ण करने है विसेशन का भेद बताईए तो क्या हो जाएगा आपका क्या होगा बिल्कोछ सई जवाब है very good option आपका भी हो जाएगा संख्या वाचक विसेशन है अगले प्रस्ण कूर बढ़ते हैं प्रस्ण आपसे कह रहा है कि नीचे दिये गए सब्दों में से कौन सा गुणवाचक का उधारण नहीं है तो नहीं है तो देखिए आपका कौन सा नहीं है अयतिहासिक प्रभावसाली पास्चात बहुत लंबी रसी तो बहुत लंबी रसी ये गुणवाचक नहीं है ठीके तो जवाब यहाँ पर आपका होज़ेगा कौन सा डी नंबर ठीके और यहाँ पर ऐसा नहीं कोई रसी गुण होता है इसलिए लंबी होती है ठीके लंबी है तो लंबी है ठीके गुण नहीं है उसके चली अगले प्रसुनिक आधे हैं कि यह काहाणी रोचक है यह बिसेश्ण का कौन सा भेद है चले सात्यों यह सब्दकों पंचानना है यह बिसेश्ण का कौन सा भेद है 502 का जवाब और यह यह यहाँ पर देख सकते हैं आपका हो जएगा संकेत तो होगा नहीं, ना निश्ची संकी में होगा ना गुड में तो होगा आपका सारुनामिक, option right आपका C होजएगा, सारुनामिक होजएगा, ठीके, जिसे यह लड़का हमारे गाउं का है, है ना, और इसी ग्रूप में देखो, बोलते हैं, यह दोस्त हमारे गाउं के हमा से अवस्ता है, चलिए, अभी आपने बताया था कि विशेषण की तुल्ला के अधर पर तीन अवस्ता हैं, और यहाँ पर निवनतम, यह आपका जो हो जाएगा, यह आपकी उत्तमा वस्ता है, अभी उत्तमा वस्ता जो आपकी इसको समल लीजीए आप पहले, देखें, मु नितर भी आपका निम्तम ये आपकी वो तिये भी सेशन की तुल्ला के आधार परवस्थ हैं समझ में आ गया चलिए नेस प्रस निकोर आते हैं प्रस आपसे कह रहा है कि योग बेक्ति ही पहचाना जाता है वाक में योग की सब्द क्या है बहुत ही अच्छा पॉइंट दिया है कि योग बेक्ति ही पहचाना जाता है वो कुछ भी कर ले कितने भी पैसे कमा ले लेकिन जब योग बे होता है आप लोगों की लाइफ में सिर्फ एकी चीज होना चाहिए सिर्फ जॉब जिस दिन आपको सरकारी जॉब मिल जाएगी उस दिन आप योग हो जाएंगे पैस कि कोई वेलू नहीं है चाहे वो दस हजार कमाए चाहे परड़े का दो हजार कमाए चाहे साथ हजार कमाए उसकी वेलू नहीं होती वेलू तभी होगी जब उसे सरकारी जॉब मिल जाएगी आप कहीं से भी जा रहे होंगे फलाने ये जॉब में करते हैं साधी की संबंद व आप जरूरी है यह समलो पैसे के लिए यह समलो लाइप के लिए यह समलो अच्छी बीवी पाने के लिए ठेक है न अच्छे गुण तवीम होंगे जब आप लोग सरकारी जोब पाएंगे तो आज से टार्गेट रख लो कि हमें सरकारी जोब ही चाहिए कुछ भी करना पड़े तो यहाँ पर देखो योग सब्द क्या है 505 का जवाब option right आपका D हो जएगा गुण वाचक उसके अंदर योगिता है उसके अंदर गुण है तो option आपका D हो जएगा चरिए नेश प्रस्न को राते हैं कि मोहनी तेज दोड़ती है इस वाकि में तेज क्या है मोहनी तेज दोड़ती है और मोहनी तेज दोड़ती इस वाकि में तेज सब्द क्या है तेज सब्द क्या है आपका तो यह तो बिसेशन है लेकिन मोहनी तेज दोड़ती है यह ऐसा नहीं है कि देखो इस्थान की बात तो नहीं करेंगे ना परिमाण की बात करें ना काल की बात करेंगे रीति वाचक ये रीत है कि वो तेज दोड़ती है इस कारण से हाँ पर आपका क्या बनेगा कि रीति वाचक क्रिया विसेशन ये टेस्ट पेपर में भी आपको देखनों की मिला था ठीक है तो ये आपका हो जाएगा आपका बी नमबर आपका हो जाएगा अगरे प्रसन को बढ़ते हैं प्रसन आपसे कह रहा है कि एक लड़का इसकूल जा रहा है इस वाथ में बिसेशन पेंचानिये एक लड़का इसकूल जा रहा है तो यहाँ पर देख सकते हैं जो बीसेसन आपका सही हो जाएगा देखो करम वाच दिया है समदाय वाच दिया है आवरति वाच और गड़ना यहाँ पर एक लड़का दिया है न एक, दो, तीन, चार, पाँच यह जो सब्दाते हैं यह गड़ना वाचक में आते हैं option आपका D हो जाएगा अगले प्रस्ण कोर आते हैं प्रस्ण आपसे कह रहा है कि मोहन तुमसे चाउगुना काम करता है मोहन तुमसे चाउगुना काम करता है तो चाउगुना सब्दा आपका आ गया है चाउगुना और चौगुना जो आपका होता है यह आपका होता है आबरतिवाचक में याद रखेगा कि आबरतिवाचक में क्या होता है दुगुना, तिगुना, चौगुना, पांचुगुना यह आते हैं आपके आबरतिवाचक में आते हैं याद रखेगा ठीके और एगले प्रसंद को राते हैं प्रसंद आप से कह रहा है कि चीनी, मदरासी, बिहारी आधी सब्दे कौन सा विसेशन है चीनी, मदरासी और बिहारी तो क्या हो जाएंगे ये हो जाएंगे इस्थान की बात कर रहा है ना इस्थान की बात कहे रहा है चीनी, मदरासी, बिहारी option आपका C हो जाएगा और निश्प प्रस्ण आप से कहे रहा है कि जिस संग्या या सरुनाम सब्दी की विसेष्था बताई जाए वह क्या कहलाता है जवाब क्या हो जाएगा आपका तो जवाब हो जाएगा option right आपका यहाँ पर option हो जाएगा ए नंबर बिसेश से कराता है जिस संग्या सरुनाम सद्दिकी बिसेशता बताई जाए उसे बिसेश से कहा जाता है ठीके तो option आपका क्या हो जाएगा अपका यह नंबर आपका पुझेगा ठीके और इसकी बाद एक प्रस्णों लगाते हैं कि दिये गए विकल्पों में से पवित्रता का बिसेशन कौन सा है पवित्रता का बिसेशन कौन सा है पवित्रता इसका बिसेशन पूछा है और यहां पर बिसेशन बनेगा क्या पवित् हो जाएगा ठीके तो आज यहीं पर रखते हैं ठीके तो आपसे request है कि आप हिंदी के साथ साथ आप जीके भी पढ़िए आप math भी पढ़िए reasoning भी पढ़िए ठीके यह आपका फर्ज है कि कहां पढ़ते हैं कैसे पढ़ते हैं आपकी उपर depend है ठीके और जाते जादे वीडियो को जरूर लाइक कर दीजे ठीके सभी लो लाइक कर दीजे और लाइक कर दीजे और इसके बाद अच्छे से जाएए ठीके धन्यवाद जय हिन जय भारत